दोस्तों, एक EPS 95 पेंशन धारक हैं जिनका कहना है कि मुझे अगस्त 2020 से EPS 95 स्कीम द्वारा निर्धारित रुपए तीन हजार आठ सौ सतासी रुपये मात्र प्रतिमाह पेंशन मिलती है, यानी कि अड़तीस सौ सतासी रुपये प्रतिमाह पेंशन मिलती है। सितंबर 2014 में EPS 95 स्कीम में हुए संशोधन के अनुसार 60 महीने के एवरेज मूल वेतन के आधार पर मासिक पेंशन की गणना की जाएगी, किंतु RPFC द्वारा ऐसा न करने के कारण मेरी जो पेंशन है वो अभी भी कम बनी हुई है, यानी कि अभी भी तीन हजार आठ सौ सतासी रुपये मात्र प्रतिमाह पेंशन मिल रही है। अतः मैं आपके माध्यम से EPFO से अपील करता हूं, यानी कि जो पेंशन धारक हैं उन्होंने EPFO से अपील की है, उन्होंने कहा है कि पुनर्गणना करके मुझे रिवाइज्ड पेंशन प्रदान करने की कृपा करें। यानी कि पेंशन धारक का साफ-साफ कहना है कि जो उन्हें अभी पेंशन मिल रही है ये कम पेंशन है, उनकी पेंशन में जल्द से जल्द बढ़ोतरी की जाए, जिससे कि वो बचा हुआ अपना जीवन यापन सही तरीके से व्यतीत कर सकें।